हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज फिर से आप सब के लिए लेकर आ चुकी हूँ बहुत ही काम की वीडियो। इस वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ काफ़ी सारे ऐसे टिप्स और ट्रिक्स और कुछ ऐसे घरेलू जुगाड़ जिसकी मदद से बिना एक रुपए खर्च किए आपके घर के मुश्किल से मुश्किल काम भी बेहद आसान हो जाएँगे। वीडियो देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ताकि वो भी इन सारे ट्रिक्स को यूज़ कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आज की पहली टिप में हमें सबसे पहले ले लेना है यहाँ पर संतरे का छिलका और उसको कुछ इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सीज़र की हेल्प से इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेती हूँ और इसके बाद इसको हमें रखना है गैस के ऊपर। तो गैस जलाकर यहाँ पर एक बर्तन में मैं पानी रख देती हूँ। थोड़ा सा वो जब गर्म हो जाए तो ये जो पीसेस हमने कट किए हैं ऑरेंज के छिलकों के, तो इनको इसमें हमें डाल देना है और तब तक इसको अच्छे से खौलाना है जब तक ये अपना एक अच्छा सा कलर ना छोड़ दे और एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। उसके बाद जब ये अच्छे से खौल जाए तो आपको करना है इसको स्ट्रेन। तो किसी भी बर्तन में आप इसको स्ट्रेनर की हेल्प से इसको स्ट्रेन कर लीजिए। उसके बाद इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं अपने सिंक में। कभी कभार आप देखते होंगे कितनी भी अच्छे से हम लोग उस सिंक वगैरह को वॉश कर लेते हैं, लेकिन फिर भी उसमें अजीब सी एक स्मेल आती रहती है। जैसे कभी हो गया नॉनवेज वगैरह या कुछ अगर हम ऐसा धो लेते हैं तो उसमें एक अजीब सी स्मेल आने लगती है। तो उसको रिमूव करने के लिए ये वाला सॉल्यूशन हमारे बहुत काम आता है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप आपको ज़रूर काम आएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अगले हैक की तरफ। डेली हमारे सुबह की शुरुआत होती है घर में झाड़ू लगाने से, लेकिन जब हम पूरे घर में इस तरीके से झाड़ू लगा लेते हैं उसके बाद आप देखते होंगे झाड़ू में बहुत सारे ऐसे बाल जो होते हैं वो फंस जाते हैं और उसको फिर हमें इस तरीके से हाथ से बार-बार निकालना पड़ता है और फिर जब हम आगे झाड़ू लगाते हैं तो वो फिर फंसने लगते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि झाड़ू के साथ ये प्रॉब्लम ना हो, उसमें बार-बार जो बाल होते हैं ना वो ना फंसे, तो आप यहाँ पर एक छोटी सी टिप को फॉलो कर सकते हैं। आपको लेना है कोई भी इस तरीके का जो पॉलीथीन आता है ना, जब हम लोग कोई सब्जी लाते हैं या कोई ग्रॉसरी लाते हैं तो उसमें इस तरीके के पॉलीथीन्स रहते हैं। तो इनको आप कर, क्या करिए कि झाड़ू के ऊपर इस तरीके से बांध दीजिए। उसके बाद आप इस घर में जब झाड़ू लगाइएगा ना तो बिल्कुल भी जो बाल वगैरह जो गंदगी जो झाड़ू में फंस जाती थी वो बिल्कुल भी नहीं फंसेगी और बहुत ही अच्छे से ये क्लीन भी करता है फर्श वगैरह को। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पन्नी लगाने के बाद बिल्कुल भी झाड़ू में जो बाल वगैरह जो फंस जाते थे वो वाली दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होगी। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर काम आएगा, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अगले टिप की तरफ। इस तरीके के ब्रश जो होते हैं ना, तो अक्सर इसको हम लोग यूज़ करते हैं कपड़े वगैरह वॉश करने के लिए, पर आज इसका एक बहुत ही अच्छा यूज़ आपको बताने वाली हूँ। तो उससे पहले आपको यहाँ पर ले लेना है एक आयरन स्क्रबर और उसको इस तरीके से ब्रश के ऊपर लगाकर रबर बैंड से उसको अच्छे से हमें फिक्स कर लेना है। तो दोनों साइड रबर बैंड लगाकर ये अच्छे से ये फिक्स हो जाता है। उसके बाद हमें लेना है एक कोई सा भी पुराना कंटेनर।
तो इस तरीके का कोई भी पुराना एक कंटेनर आप ले लें और उसमें थोड़ा सा पानी रखने के बाद एक चम्मच के करीब यहाँ पर डिटर्जेंट आप मिला दीजिए और हमें थोड़ा सा लेना है हार्पिक। तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही सा हार्पिक मिलाने के बाद इस सॉल्यूशन को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हम इसको यूज़ करने वाले हैं अपने बाथरूम की टाइल्स के ऊपर। कितनी बार होता है ना कि टाइल्स हम अच्छे से साफ़ कर देते हैं, फिर भी जो होता है ना उसके ऊपर जो पीलापन होता है वो अच्छे से साफ़ नहीं होता है। तो इस सॉल्यूशन को यूज़ करके और इस तरीके से ब्रश की हेल्प से आप उसको साफ़ करिएगा ना तो बहुत ही अच्छे से ये साफ़ भी हो जाता है। इसके जो कॉर्नर्स होते हैं ना जहाँ पर हम इस तरह साफ़ करते हैं ब्रश से सिर्फ, तो वहाँ पर वो साफ़ नहीं होता है, पर इस तरीके से स्क्रबर लगाने से आप देखिएगा जो कॉर्नर्स होते हैं ना वो भी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं कि जहाँ पर ब्रश नहीं किया है वहाँ पर और जहाँ पर ब्रश हो गया है वहाँ पर दोनों में कितना अंतर है। तो इस तरीके से हम अपने बाथरूम की टाइल्स वगैरह को भी साफ़ कर सकते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले हैक की तरफ। सर्दियाँ स्टार्ट होते ही मार्केट में जो है ना गाजर मिलना स्टार्ट हो जाते हैं और उनको हम लोग ख़रीद कर लेकर आते हैं तरह तरह की सब्जियाँ वगैरह बनाने के लिए, चाहे वो हलवा बनाने के लिए। लेकिन उनको बनाने से पहले हम इस तरीके से पीलर के हेल्प से उसको छीलते हैं। लेकिन आप देखते होंगे पीलर से जब हम लोग उसको साफ़ करते हैं ना, ऊपर के जो रेशे वगैरह होते हैं उनको जब हम क्लीन करते हैं तो बहुत मोटी एक लेयर निकल के आती है, जिससे है ना बहुत सारा गाजर जो हमारा है वो वेस्ट हो जाता है। तो इस तरीके से गाजर को छीलने से अच्छा है कि एक बहुत ही अच्छा सा हम टिप फॉलो करके अपनी जो गाजर है ना उनको अच्छे से साफ़ भी कर सकते हैं और जो हमारा गाजर वेस्ट हो जाता है ना वो भी वेस्ट होने से बचा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ले लेना है एक छन्नी और एक स्क्रबर। तो यहाँ पर एक नया स्क्रबर आप ले लें और उसके बाद डबल साइडेड टेप लेकर इस तरीके से कट कर कर छन्नी के ऊपर लगा देना है और उसके बाद उस पर हमें चिपका देना है स्क्रबर को। और इसके बाद आप इससे जो गाजर होती है ना उसके रेशे को अगर आप साफ़ करिएगा ना तो बहुत ही आसानी से ढेर सारे जो इसके ऊपर रेशे लगे रहते हैं ना वो साफ़ हो जाते हैं बिना ज़रा सा भी गाजर को वेस्ट किए हुए। जो हम लोग पीलर से इसको छीलते हैं तो देखते होंगे आप कितनी सारी जो लेयर है ना निकलती है मोटी सी, लेकिन वहीं पर अगर हम स्क्रबर से इस तरीके से छन्नी में लगाकर साफ़ करते हैं तो बिल्कुल भी हमारा गाजर जो है वो वेस्ट नहीं होता है और बहुत ही अच्छे से इसके सारे रेशे साफ़ भी हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं डिफरेंस दोनों में, जो एक बिना साफ़ किया हुआ गाजर है और जिसको हमने साफ़ किया हुआ है दोनों में कितना अंतर है और हमारा गाजर जो है वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप अपने सारे गाजर को छील सकते हैं बिना वेस्ट किए हुए, सिर्फ एक छन्नी की हेल्प से। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर काम आएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अगले टिप की तरफ। इन क्लॉथ पिन का यूज़ अक्सर हम लोग कपड़ों को सुखाने के लिए करते हैं, पर आज जो इसका यूज़ आपको बताने वाली हूँ ना उसे आपको बहुत ज़्यादा मदद होगी। तो यहाँ पर हमें क्लॉथ पिन ले लेनी है और साथ में लेना है डबल साइडेड टेप। तो डबल साइडेड टेप का यहाँ पर हमें एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है और उसको इस तरीके से चिपका देना है साइड में।
क्लॉथ पिन के। उसके बाद इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं। चलिए आइए देखते हैं कहाँ पर। तो पहले इसका स्टिकर जो है उसको रिमूव कर देना है। उसके बाद इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं जो हम लोग रूम में वैसे जैसे चार्जर वगैरह फ़ोन चार्ज करते हैं ना तो बहुत लोग क्या होता है कि ऐसे ही चार्जर को रख देते हैं जो कि देखने में भी अच्छा नहीं लगता रहता है। और उसका जो तार होता है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा मेसी होता है क्योंकि कई सारे चार्जर एक साथ रहते हैं फ़ोन के। तो अगर इस तरीके से आप फ़ोन का चार्जर स्विच बोर्ड में लगाए हुए हैं और चार्ज नहीं कर रहे हैं तो आप उसके केबल को इस तरीके से फोल्ड करके इस वाले पिन में आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इसी तरीके से अगर बोर्ड में और भी चार्जर हैं तो जिनके तार इस तरीके से लटके रहते हैं तो एक और क्लॉथ पिन आप इस तरीके से साइड में लगाकर और उसका भी तार अच्छे से अरेंज करके ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि जो चार्जर होता है वो ज़्यादा मैसी भी नहीं लगता रहता है और अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहता है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अगले टिप की तरफ। बाथरूम के जो ये टैप होते हैं ना कि इसको यूज़ करते करते इतने ज़्यादा ये गंदे हो जाते हैं क्योंकि इसको हम सही से अगर साफ़ ना करें तो इस पर जो पानी के स्पॉट जो पड़ते हैं ना उसको बराबर से क्लीन ना करने पर धीरे धीरे वो काफ़ी ज़्यादा मोटे हो जाते हैं और जिसके बाद बहुत ज़्यादा ये गंदे भद्दे लगने लगते हैं। तो इनको बहुत ही ईजिली आप घर में भी साफ़ कर सकते हैं। इस तरीके से आपको पेस्ट ले लेना है, कोई सा भी वाइट पेस्ट, यहाँ पे जेल पेस्ट का हमें यूज़ नहीं करना है। और उसको लगाने के बाद आप कोई भी पुराना कोई टूथब्रश ले लें और उससे अच्छे से इस पर ब्रश कर दें। तो ब्रश के हेल्प से साफ़ करने से जो इसके कोनों वाली जो जगह होती है ना पतली वाली, वहाँ पर भी ब्रश जाने से ना अच्छे से ये क्लीन हो जाता है। तो इस तरीके से क्लीन करने के बाद पाँच मिनट के लिए आप इसी तरीके से रहने दें। उसके बाद आप साफ़ पानी से इसको धोइएगा तो बिल्कुल ये चांदी जैसे चमकने लग जाते हैं, जैसे कि आपने अभी जस्ट नया इसको लगवाया हो। तो इस तरीके से आप अपने बाथरूम के टैप, बेसिन के टैप जो होते हैं ना उनको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं ईज़िली। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो ये थे आज के कुछ यूज़फुल टिप्स और ट्रिक्स जिनको यूज़ करके हम अपने मुश्किल से मुश्किल काम को भी आसान कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। अगर ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इन सारे ट्रिक्स को यूज़ कर पाएँ। मैं अपने चैनल पे ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ लेकर आती रहती हूँ। आपका वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से थैंक यू. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।